दो नंबर्स हैं और उनके बीच में एक अल्फ़ाबेट है, जैसे ये 132 है, 1624 है, बीच में एफ है और इनमें कुछ ऑपरेशंस करके 657 लाया गया है। तो ये बेसिकली इनमें कोई पर्टिकुलर रूल फॉलो नहीं होता मैथमेटिकल ऑपरेशन का, जैसे प्लस माइनस इंटू डिवाइड, इसमें कुछ भी हो सकता है। कोडेड इक्वेशन में ये एक डिफरेंट टाइप के Question होते हैं, यूनिक होते हैं, बट एग्जाम्स में कभी कभार आ जाते हैं। कभी कभार का नए पैटर्न में तो बहुत ही ज़्यादा आ रहे हैं ये। तो चेक करते हैं, हम इनको सॉल्व करने की कोशिश करते हैं कि कौन सा पैटर्न है इसमें बेसिकली। तो मुझे क्या दिख रहा है, ये 132 F 624 ऐसे है। मैं इसको नीचे लिख लेता हूँ ताकि आपको समझाने में ईजी होगा। 132 624 और आ रहा है हमारा इनका 657। तो 657 लाने का एक ही तरीका है, ये 6 को 1, 3 को 2 और 2 को 4 से ऐड करते हैं, तो उल्टा लिखते हैं हम इसको 6 5 7 आ गया ना। सी, मैंने क्या किया, मैंने 6 को 1 के साथ ऐड किया तो ये 7 आया, फिर 2 को 3 के साथ ऐड किया तो 5 आया, और 4 को 2 के साथ ऐड किया तो 6 आया। सिमिलरली एक और हमें दी हुई है, मैं उसको भी ऐड करके आपको दिखाता हूँ। 84 F 321 is equal to 504। तो यहाँ इसको ऐड करके 504 आ रहा है, तो ठीक है। चेक करते हैं हम 84 और 321 को कैसे ऐड करेंगे कि हमारा 504 आएगा। अगर हम इसको ऐड करें तो ये मिलता है हमें 405, ठीक है, 405। अगर 84 और 321 को ऐड करें तो 405, और इसको उल्टा करके इन्होंने लिखा 504, जैसे मैंने पहले किया था ना, 132 को 624 में ऐड करेंगे तो हमें मिलता है 756, और इसको उल्टा करेंगे तो हो जाएगा हमारा 657। तो सिमिलरली यहाँ पे ये भी ऐसे ही किया गया है। तो इसी के अकॉर्डिंग हमसे पूछा है कि 168 एंड 27 F 27 क्या होगा। तो 168 में अगर हम 27 को ऐड करते हैं तो ये होता है 591, और 591 को अगर हम उल्टा करके लिखें यानी डिजिट्स को रिप्लेस कर दें 591, ये हमारा हो जाएगा ए ऑप्शन आंसर। तो इसमें क्या है, कोई यूनिक पैटर्न पे ऐसे दे देते हैं और आपसे पूछ लेंगे कि फिर एक क्या आंसर बताइए आप। तो ये आपको प्रैक्टिस करनी चाहिए जितने भी टाइप्स हैं इसमें, और ध्यान में रखें वहाँ एग्ज़ाम में।